नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 26 सितंबर 2022 सोमवार का दिन है और अश्विनी मास के शुक्ल पक्ष आज प्रतिपदा तिथि है, यानी कि आज से नवरात्रि प्रारंभ हो चुके हैं। नवरात्रि का पहला दिन है और नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बज के सैंतीस मिनट से लेके दोपहर बारह बज के पैंतीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्य उदय होगा सुबह छः बजकर सात मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहेगी कन्या राशि पर, यानी आपके चौथे भाव पे चंद्रमा गोचर करेंगे सुख भाव पे। और आज के जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन होगा शाम चार बजकर पैंतीस मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज खुशी से पागल होंगे, खुशियां दस्तक देगी आज के दिन। आज हर क्षेत्र में कामयाबी प्राप्त होगी। आज से शारदीय नवरात्रि का प्रारंभ हो चुका है। आज प्रतिपदा तिथि है। आज पहले दिन माता शैलपुत्री की पूजा की जाएगी। मिथुन राशि के जातकों आज आपको सूर्य उदय से पहले ही उठें और माँ का स्मरण करें। आज के दिन घट स्थापना होगा पहले दिन, तो आज विशेष शुभ संयोग मिथुन राशि जातकों बन रहे, इसलिए सूर्य उदय से पहले उठे, नहा धोकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करके सूर्यदेव को जल देकर फिर आप माता का स्मरण करें और फिर आप माता की तैयारियां करें। अगर आपने घर में सजा रखा तो उनकी पूजा विधि विधान से करें इस दिन, और गरीब ज़रूरतमंद लोगों को इस दिन दान करें। कन्याओं को जरूर इस दिन उनका पैर स्पर्श करें तो बहुत लाभ होता है। तो मिथुन राशि को आज के दिन बहुत ही लाभ है। आज आपको करियर में पहली बड़ी गुड न्यूज़ मिलेगी, करियर में प्रमोशन मिलेगा। करियर में अगर कोई काम रुका हुआ था, जैसे कि मान लीजिए नौकरी में प्रमोशन रुका था मिथुन राशि को, और प्रमोशन के लिए काफ़ी बार बार आप अप्लाई कर रहे थे और काफ़ी परेशान हो चुके थे, तो नहीं कामयाबी मिल रही थी, तो निश्चित तौर पे प्रमोशन के लिए आज के दिन काफ़ी विशेष रहेगा। आज आपको माता शैलपित्र शैलपुत्री को यानी कि सफ़ेद चीज़ें ज़रूर चढ़ा दें, जैसे कि आप इस दिन उन्हें सफ़ेद पुष्प चढ़ा दें अपनी मनोकामना बोलते हुए, तो आपकी मनोकामना पूरी ज़रूर होगी। आज आपको बिजनेस व्यापार में धन लाभ होगा, बिजनेस व्यापार में रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। साथ ही साथ आज सैलरी में वृद्धि के साथ साथ आज बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगी।
इस डील के फाइनल होने से भी मिथुन राशि को आपको कार्य में विशेष लाभ होगा, कुछ अच्छे लाभ भी देखने को मिलेंगे। और आज भागदौड़ भरी ज़िंदगी रहेगी, काफ़ी व्यस्त रहने वाले हैं, धर्म कर्म के कार्य करेंगे, क्योंकि आज से यानी कि नवरात्रि प्रारंभ हो चुकी है तो आज से आप पूजा पाठ करते हुए नजर आएंगे, भक्ति भाव में डूबे रहेंगे, माँ का स्मरण करते हुए आप बिल्कुल पूजा पाठ में ही यानी कि मग्न रहेंगे। तो आज के दिन आप काफ़ी अच्छा रहने वाला है। और आज मिथुन राशि को आपको लॉटरी सट्टा से लाभ हो सकता है, इनकम में वृद्धि होगी, ज़मीन प्रॉपर्टी से लाभ होगा। आज आपको किसी नए ज़मीन प्रॉपर्टी को खरीदने या फिर बेचने का मन बना सकते हैं। आज किसी खास व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है जो आपके लिए काफ़ी अच्छी रहने वाली है और ये मुलाकात आपके लिए काफ़ी विशेष रहेगी। घर परिवार के लिए ज़्यादा से ज़्यादा समय देंगे। आज आपको गाड़ी वाहन खरीदने का मौका मिलेगा, गाड़ी वाहन की खरीदारी कर सकते हैं और साथ ही साथ धन संपत्ति का इजाफा कर सकते हैं, कुछ अच्छे अवसर प्राप्त कर सकते हैं, लगातार आमदनी को बढ़ा सकते हैं, कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। जो कुछ भी समस्याएं थी, जो कुछ भी परेशानी थी वो दूर होंगी, नए लाभ के योग बनेंगे। साथ ही साथ आज मिथुन राशि को अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे। व्यापारियों के लिए भी काफ़ी विशेष रहेगा, खास रहने वाला है, कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी। और आज आपको बैंक से यानी कि तीसरी बड़ी गुड न्यूज़, दूसरी बड़ी गुड न्यूज़ बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील को लेकर मिलेगी। तीसरी बड़ी गुड न्यूज़ आज आपको प्राप्त होगी, यानी कि बैंक से लोन के रूप में। लोन के मंजूर होने से आपकी आर्थिक स्थिति मिथुन राशि को और वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। और साथ ही बैंक में अगर कोई लिखा पढ़ी का मामला अधूरा पड़ा हुआ था या फिर पेंडिंग था तो वो भी पूरा होता नजर आएगा। और आज आपको लिखा पढ़ी के मामले में कहीं पर भी बिना पढ़े जांच पड़ताल किए साइन ना करें, सतर्कता भी बनाए रखने की ज़रूरत है। अगर आज आपको विशेष लाभ प्राप्त करना है तो आज चूँकि नवदुर्गा आज से प्रारंभ हो चुके हैं तो माता रानी को प्रसन्न जरूर करें। मिथुन राशि को आज आपको कई प्रकार की उपलब्धियां प्राप्त होंगी, लाभ के योग बने रहेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी, कार्य क्षेत्र में इजाफा प्राप्त होगा, धन संपत्ति में लाभ होगा, साथ ही साथ कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी, कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। जो कुछ भी समस्याएं थी, जो कुछ भी परेशानियां थी, आज के दिन दूर होती चली जाएगी और आपको सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी। जीवन में यश मान, धन मान सब कुछ प्राप्त होता हुआ मिलेगा, यानी कि कई लाभ देखने को मिलेंगे, कई चमत्कारिक आपको फायदे भी देखने को मिलेंगे आज के दिन। संतान प्राप्ति के रूप में आज चौथी बड़ी गुड न्यूज प्राप्त होगी। संतान की चाहत पूरी होगी, संतान की मनोकामना पूरी होगी और कई प्रकार के लाभ भी देखने को मिलेंगे। यानी कि आज आपके दिनचर्या में परिवर्तन आएगा, खुशियां ज़्यादा दस्तक देगी। मिथुन राशि को आज संतान को लेकर बहुत बड़ी खुशखबरी, जिससे आप खुशी से पागल हो जाएंगे। खुशियां दस्तक दे रही है आज के दिन आज आपके घर में। जीवन साथी का सहयोग प्राप्त हो रहा है, जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चल रहे हैं। मिथुन राशि को आज के दिन बहुत अच्छा रहने वाला है।
आज सोमवार का दिन है तो आज महादेव की भी पूजा जरूर करें। महादेव को एक लोटा जल में थोड़े से चावल, दूध और थोड़े से आप यानी कि मिश्री डाल के अर्घ दें। और आज से चूंकि नवदुर्गा भी प्रारंभ होगा तो माता दुर्गा यानी माँ आदि शक्ति दुर्गा को समर्पित यह शारदीय नवरात्रि में विधि विधान से पूजा पाठ करके गरीबों को, ज़रूरतमंदों को दान दक्षिणा करें। समाज में आपका मान सम्मान इससे प्रतिष्ठा प्राप्त होगी। नई नौकरी लगेगी, नई जॉब लगेगी, सरकारी क्षेत्र से लाभ होगा आज के दिन। आज आपके प्रेम जीवन में खुशियाँ, लव लाइफ अच्छी रहेगी, वैवाहिक जीवन उत्तम रहेगा, संतान प्राप्ति की ओर से जीवन साथी से खुशी खुशी रहेंगे आज के दिन। हर अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे। आज आपको बिजनेस व्यापार में महत्वपूर्ण लाभ होगा और नौकरी की प्राप्ति होगी। तो वहीं स्टूडेंट हैं जो उन्हें बड़े संस्था में दाखिला ले पाएंगे। विदेश जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं स्टूडेंट तो विदेश जा सकते हैं, अच्छे लाभ के योग बनेंगे, लगातार आपकी आमदनी बढ़ेगी। कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे पड़े थे, नहीं पूरे हो रहे थे। आज आपको आपके आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे। व्यापारी वर्ग के लिए काफ़ी विशेष रहेगा। कुछ कार्य ऐसे पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करेंगे। मिथुन राशि को आपके दिनचर्या में परिवर्तन आएगा, कुछ लाभ के योग बने रहेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी। आज आपको महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त करने का मौका मिलेगा। आज आपके दिनचर्या में बदलाव बदलाव दिखाई देगा, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। स्वास्थ्य को लेकर परेशानियां चल रही थी जीवन में तो वो दूर होंगी। और साथ ही साथ आज एक बेहतर यानी पार्टनर की तलाश में थी तो वो भी मिलेंगे और लव लाइफ अच्छी रहेगी। प्रेम जीवन में खुशियाँ, शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं, खरीदारी कर सकते हैं। आज आप धार्मिक कार्यों में काफ़ी व्यस्त रहने वाले हैं। थोड़ी सी आपकी धार्मिक स्थल पर यात्राएं हो सकती हैं, विदेश की यात्राएं हो सकती हैं। तो आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर ऑरेंज कलर और भाग्य साथ निवार आपका तकरीबन यानी कि एट्टी परसेंट है। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।